हेलो दोस्तों आज की वीडियो में रिजिनिंग के कुछ महत पूर्थ प्रस्णों को सौल्व कराएंगे और एप्रस्ण आपके प्रिवियस येर इज्जाम में पूछे जा चुके हैं इन प्रस्णों को बहुत ही आसान तरीके से सौल्व करेंगे तो चलिए दोस्तों चलते अपने पहले कोशन की ओर कोशन नमर वन देखिए दोस्तों कोशन नमर वन में क्या दिया है 6 का संबन 222 से है तो 7 का संबन किस से होगा इसी कामें सौल्व करना है तो कैसे सौल्व करेंगे देखिए दोस्तों 4 आपसन दिया हुआ है तो देखिए 6 का संबंद 222 से कैसे हुआ है कि उसी परकर हम साथ का संबंद करेंगे तो ये कापसन हमारा आ जाएगा तो चलिए दोस्तो इसे solve कर लेते हैं देखिए 6 का हम क्या करें कि 222 आ जाए इस 6 को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 222 हो जाएगा ठीक है देखे दोस्तों हमारा आगया 222 हमने क्या किया 6 का घं किया ठीक है और उसमें 6 प्लस कर दिया तो 222 आ ठीक है अब उसी परका इसे स्वल्व करेंगे देखे दोस्तों 7 7 का घं कितना होता है 7 का घं 343 होता ह और इसमें 7 जोड देंगे तो कितना हो जाएगा 350 हो जाएगा कितना हो जाएगा 350 हो जाएगा किसा अपनों दिया है आपसन नमबर A में दिया है तो आपसन नमबर A हमारा से हो जाएगा देखे दोस्तों हमने क्या किया 6 का गंड किया और उसमें 6 जोड दिया है तो हमारी संक् question पर question नमर दूसरा देखीं दोस्तो question idea 121 का संबंद 12 से है तो 25 का संबंद किसं से होगा इसी को में solve करना हैende 4 a relaxion दिये हुए हैं देखिए दोस्तो इस प्रमाइब कोई से solve करेंगे 121 दिया है इसका संबंद 12 से है ठीक है कैसे देखिए दोस्तों अगर 12 का हम वर्ग करेंगे तो कितना जगा एक 125 यहाँ पर कितना एक 120 आपके तो कितना एक एक 120 आएगा थीक के एक 122 का किया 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 है च्याराइगा 12, ठीके, दोस्तों, देखिए, आ गया 12, इसका संबद इस परकार था है, किस परकार, 11 का वरग था, ठीके, तो 121 आया, यानि रहा की 11 का वरग था, 121 ठीके, इस 11 हमने 1 जूर दिया, तो कितना ओगया 12, उसी परकार इसे solve करेंगे देखी दोस्तों 25 किसका वर गए 5 का वर गए ठीक है किसका 5 का वर गए ठीक है तो 5 का वर गए हो गया 25 ठीक है तो अब क्या करेंगे 5 में एक जूर देंगे तो क्या जाएगा 6 आजाएगा 6 आने की question 6 बड़ा ज्याएगा ठीक है किस अफशन नहीं धिया option नमर C में धिया है तो am Carn nom C हमारा service देख्ए दोस्तों हमने 11 का वर किया तो 21 जल्टीस आजया ठीक है यह वाली संग्या प्राप्त थी ठीक है 11 सम्वन हमने एक जूर दिया तो 12 हो गया इसका सμबन इस पर करठा पिर क्या किया कि पचीश का ठीके आने की 5 का अवर किये तो 25 आ ठीके 5 का अवर किये तो 25 आ गया और 5 में एक जोड़ दिये तो 6 आ गया option number C में दिया हुआ है अच्छे तो option number C हमारा से हो जाएगा तो चली दोस्तों चलते पर next question पर question number 3 देखे दोस्तों question number 3 क्या दिया है 14 का संबंध 9 से है तो 26 का संबंध question tag से कैसे होगा इसी comment solve करना है 4 option दिया हुआ है देखे दोस्तों किस परकार 14 का संबन 9 से दिया है ठीक है उसी परकार हम 26 का संबन question mark से लाएंगे तो चलिए इसे solve करते हैं देखी क्या दिया है 14 14 में क्या करेंगे 14 में 4 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 18 हो जाएगा ठीक है और 18 में हम क्या करेंगे 2 से भाग दे देंगे ठीके 18 में हम 2 से भाग दिदेंगे तो कितना आ जाएगा 9 आ जाएगा ठीके देखे दोस्तों 9 आ गया हमने क्या किया कि 14 में 4 जोड़ा तो 18 हो गया और 18 में हमने 2 से भाग दिया तो 9 आ गया ठीके अब उसी परकार इसे solve करते हैं देखे दोस्तों 26 है ठीके 26 में क्या करेंगे 4 जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा 30 हो जाएगा ठीके 26 में 4 जोड़ेंगे तो 30 हो जाएगा और 30 में हम 2 से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा 15 आ जाएगा ठीके तो कोश्चन टेक के अस्तान पर क्या बढ़ा जाएगा 15 बजा जाएगा देखिए दोस्तों हमने बहुत ही आसानी से सुल्व कर लिया क्या कि चोदा में चार जोड़ें तो 18 आ गया 18 में 2 से भाग दिये तो 9 आ गया और उसी परकार 26 में 4 जोड़ दिये तो 30 आ गया 30 में 2 से भाग दिये तो 15 आ गया आफसर नमर सी में दिया हुआ है तो आफसन नमर सी हमारा से हो जाएगा तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने next question पर question नमर 4 देखें दोस्तों question नमर 4 में क्या दिया है 19 का संबन 37 से है तो 26 का संबन question mark से कैसे होगा 4 आफसन दिये हुए हैं इनी में से एक आफसन को में select करना है तो कैसे solve करेंगे देखें दोस्तों 19 का संबन 37 से कैसे किया है उसी परकार हम 26 का संबन question mark से करेंगे तो कोई एक आफसन हमारा आ जाएगा तो चलिए पहले इससे solve कर लेते हैं देखें दोस्तों 19 में क्या किया है 19 में क्या किया है कि 2 से गुना कर दिया है ठीक है देखें दोस्तों, 19 में 2 से गुना की हैं, तो कितना आ गया? 38 आ गया, और 38 में से माइनस 1 कर दियें, तो 37 आ गया, आने की इसका संबल इस पर करता, ठीके? अब क्या करेंगे? 26, 26 में 2 से गुना करेंगे, ठीके? तो कितना आ जाएगा? 52 आएगा, ठीके? कितना आजाएगा 51 कीसा अपसिन ने दिढिया है आपसन नमर B में दिढिया है तो आपसन नमर B हमारा save जाएगा देखिती दोस्तों हमने क्या किया 26 में 2 से गुना किया तो 52 आगया ठीक है और 52 में से मानस 1 कर दिया तो 51 आगया तो question मारकेस्थान पे एक क्यावन भरा जाएगा ठीक है और option number B में दिया है तो option number B हमारा save जाएगा तो चलते हैं अपने next question पर question number 5 देखें दोस्तो question number 5 में क्या दिया है 42 का संबंद 20 से है तो 64 का संबंद किस से होगा देखें दोस्तो चार option दिये हुए है इनी में से एक option हमें select करना है तो कैसे solve करेंगे देखें दोस्तो पहले क्या करेंगे 42 का संबंद किस परकार 20 से दिया है इसी परकार 64 का संबंद हम question mark से करेंगे तो कोई एक option हमारा आ जाएगा तो चलिए पहले से solve कर लेते हैं देखें दोस्तों क्या करेंगे 42 का संब्द 20 से कैसे दिया है 20 में क्या करेंगे कि 2 से गुना करेंगे तो कितना जाएगा 40 जाएगा ठीक है और 40 में हम 2 जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा? 22 हो गया, ठीक है, देखें दोस्तों इसका संबद इस पर करता, 20 में 2 से गुना किये तो 40 हैगा, 40 में 2 जोड़ दिये तो 22 हैगा, ठीक है, अब इसी परकार इसे स्वल्व करते हैं, देखें दोस्तों क्या दिया? 64, 64 का संबद question mark से है, ठीक है, तो क्या करेंगे, इसे option solve करते हैं, ठीक है, तो क्या करेंगे, option solve करेंगे, तो option number A में क्या दिया है, 31, ठीक है, 31 में हम 2 से गुड़ा करेंगे, तो कितना आ जाएगा, ठीक है, और 62 में हम 2 जोड़ देंगे, तो कितना आ जाएगा, 64 ठीक है दोस्तों, तो question mark एस्तान पर क्या बढ़ वोस्तिति हमरा साइगा एक तुसाइज तो आपसों नमब्र में में दिया है तो एक तीसुटा में प्रस्ण आपको बहुत ही बेतरीन तरीके समझ में आ गये होंगे अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सस्क्राइब और सेर करना ना भूलेगा तो आज की लिए बस इतना ही